Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, find the squares of the following numbers using the identity a plus b whole square is equal to a square plus two a b plus b square. तो इस identity का यूज करके जो है हमें इनका स्क्वायर निकालना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे 405 है ना, तो हमें 405 को क्या करना है कि दो पार्ट्स में ब्रेक करना है और उसको लिखना है a plus B का होल स्क्वायर। तो हम यदि 405 को लिखते हैं, ठीक है, यदि हम 405 को लिखेंगे इस तरीके से कि 400 प्लस 5, तो इसका स्क्वायर करना आसान रहेगा। लेकिन यदि हम इसी को 405 को लिख सकते हैं इस तरीके से भी, 399 प्लस 6, तो इसका स्क्वायर करना आसान नहीं होगा, क्योंकि ए स्क्वायर करना, ये इसका 399 का स्क्वायर करना बड़ी मुश्किल है, मतलब थोड़ा सा लंबा पड़ेगा, तो ये तरीका सही नहीं होगा। इसीलिए हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा कि कैसे हम करेंगे स्क्वायर। चलिए यहाँ पर लिखते हैं यहाँ पर और इसका यूज करते हैं। तो हमें देखना होगा कि ईजिली हम कैसे स्क्वायर निकाल सकते हैं ए और बी का, उस तरीके के ए और बी में इसको ब्रेक करना होगा। यही हमें सोच के करना है, मतलब कि यहाँ मैं लिख दूँ 405 और इसका निकालना हमें है क्या है, स्क्वायर निकालना है। तो इसको हमें लिखना पड़ेगा, 405 को लिखना पड़ेगा 400 प्लस 5 का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर देखिए 400 प्लस 5 का होल स्क्वायर हो गया। यहाँ पर इसको मानेंगे ए और ये आपका बी है। तो देखिए यहाँ पर ए का स्क्वायर करते हैं, मीन्स हम यहाँ पे करेंगे 400 का square plus two into A B करते हैं, ए इंटू बी करते हैं, मतलब कि 400 में मल्टीप्लाई करेंगे 5 से, प्लस लास्ट में बी स्क्वायर करते हैं, मतलब कि 5 का स्क्वायर करते हैं, राइट। तो हमें मिल गया क्या, 400 स्क्वायर मतलब क्या मिल गया, 1600, और यहाँ पे मतलब फोर फोर सिक्सटीन हो जाएगा और दो जीरो का डबल जीरो लगा देंगे, मतलब कि सिक्स इतना हो जाएगा, सिक्सटीन के आगे फोर जीरोज प्लस यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखिए टू फाइव क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और टेन का एक जीरो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, मतलब कि हो जाएगा four thousand plus five square क्या होता है ट्वेंटी फाइव। अब इसको ऐड कर लेते हैं। देखिए ऐड करना आसान है, कैसे, फाइव में जीरो ऐड करेंगे, जीरो ऐड करेंगे फाइव ही आएगा, टू में जीरो ऐड करेंगे, जीरो ऐड करेंगे टू ही आएगा, मतलब ये दोनों, ये दोनों और ये दोनों खत्म हो गए। अब यहाँ से देखिए ये जीरो बचा है और ये जीरो से ऐड करेंगे तो जीरो ही आएगा, उसके आगे फोर ऐड करेंगे तो ये जीरो में ऐड होगा तो फोर ही रहेगा, और ये सिक्स और वन के लिए तो कुछ बचा ही नहीं है तो वन सिक्स ऐसे लिख देंगे, ऐसे ऐड करते हैं हम आसानी से, ठीक है। तो ये मिल गया आपका नंबर जो कि फोर एंड फाइव का स्क्वायर है। ओके, सिमिलरली जो है ऐसे ही हमें ऐड करना है। चलिए सेकंड करते हैं, 510 का क्या निकालना है, स्क्वायर निकालना है। तो इसको लिख लेंगे पहले हम a plus B के फॉर्म में, और इसको लिख लेंगे इस तरीके से 500 प्लस 10 का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे a है आपका 500 और b आपका है 10, और इस तरह से ब्रेक करेंगे।
मीन्स यहाँ पे लिख लेंगे हम 500 स्क्वायर मतलब a square plus two a b two a b मतलब कि two into five hundred into b means ten plus b square b square means ten का स्क्वायर राइट अब ये बताइए फाइव हंड्रेड स्क्वायर कितना हो जाएगा? फाइव फाइव जो होता है ट्वेंटी फाइव और डबल ज़ीरो का हो जाएगा फोर जीरोस स्क्वायर करने पे फोर जीरोज हो जाते हैं। प्लस यहाँ पर देखिए क्या करना होगा? टू फाइव जो टेन होता है और यहाँ पे देखिए एक ज़ीरो, दो ज़ीरो, तीन ज़ीरो, एक, दो, तीन, राइट? तो ये आपका आंसर हो गया इसका। प्लस टेन का स्क्वायर करना है मतलब कि टेन इंटू टेन, दो ज़ीरो बढ़ा देंगे। यदि ज़ीरो बस देखते हैं यहाँ पर कि ज़ीरो कितने हैं, यहाँ बढ़ा दिए, ओके हो गया। अब यहाँ पे ऐड करना है, देखिए दो ज़ीरो यहाँ पे, दो ज़ीरो ये, दो ज़ीरो ये, मतलब कि ज़ीरो ज़ीरो आएगा यहाँ पे। उसके आगे वन है, उसके आगे यहाँ पे ज़ीरो है और ये ज़ीरो है मतलब कि वन आएगा। उसके बाद यहाँ ज़ीरो है, फिर ये ज़ीरो है तो ज़ीरो आएगा। फिर ये वन है और यहाँ पे क्या है, फाइव है तो सिक्स आएगा। उसके बाद से टू है तो टू ही रहेगा। तो ये हमारा हो गया आंसर। अब करते हैं थर्ड वन। ये है आपका वन थाउज़ेंड वन और इसका करना है हमें स्क्वायर। तो इसको लिखेंगे हम वन थाउज़ेंड प्लस वन का होल स्क्वायर और इसको हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्म में ब्रेक कर लेंगे। तो मतलब कि वन थाउज़ेंड का स्क्वायर करेंगे प्लस वन का स्क्वायर करेंगे प्लस सॉरी इसमें पहले मतलब टू ए बी करते हैं। तो two a b two into a means one thousand into one plus b square means one का स्क्वायर राइट तो ये वन थाउज़ेंड का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा? वन के आगे करेंगे सिक्स जीरोज क्योंकि ये तीन जीरोज हैं तो सिक्स जीरोज प्लस यहाँ पे हो जाएगा टू और ये थ्री जीरोज यहाँ पे है, थ्री ज़ीरो बढ़ा लीजिए, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही आएगा प्लस वन, राइट। अब यहाँ पे ऐड करते हैं, देखिए वन ज़ीरो ज़ीरो वन, फिर ये देखिए दो जीरोज और दो जीरोज, मतलब कि ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए टू है आपका और ये ज़ीरो है, टू होगा, उसके बाद कुछ है ही नहीं है तो ये डबल ज़ीरो और वन, मतलब कि वन और डबल ज़ीरो, मतलब ये आपका आंसर हो गया। क्लियर? तो ये आप यदि नोट कर चुके होंगे तो मैं यहाँ से ऊपर से डिलीट करने वाला हूँ, तो नोट कर लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ तक हमने कर लिया, ओके ठीक है। थर्ड हो चुका है, अब करते हैं फोर्थ। फोर्थ है आपका 209 का स्क्वायर निकालना है आपको, तो इसको लिखना पड़ेगा 200 plus nine, two hundred plus nine square equal to क्या हो जाएगा ये? 200 का square plus two a b, two into a into b means nine plus nine का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू टू जो four double zero and double zero plus ये हो जाएगा टू जो फोर एंड फोर नाइन जा thirty six double zero plus nine nine जा एट्टी वन। अब यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, देखिए eighty one double zero double zero मतलब एट्टी वन ही आएगा, सिक्स एंड ज़ीरो सिक्स हो जाएगा। थ्री एंड ज़ीरो थ्री रहेगा। और फोर के लिए तो कुछ बचा ही नहीं है, फोर ही रहेगा केवल। तो ये हो गया आपका आंसर फोर्थ का। अब करते हैं फिफ्थ वन। ये आपका है सिक्स हंड्रेड फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हमको इसको ब्रेक करना पड़ेगा इस तरह से ए प्लस बी के फॉर्म में। तो लिखना होगा सिक्स हंड्रेड प्लस फाइव का होल स्क्वायर। अब देखिए सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर कर लेंगे यहाँ पर, plus two into A into B means five plus B का स्क्वायर मीन्स फाइव का स्क्वायर, राइट। सिक्स हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, thirty six four zeros plus यहाँ पे करेंगे फाइव टू टेन हो जाएगा। देखिए फाइव और टू का मल्टीप्लाई करिए, फाइव टू टेन हो जाएगा। सिक्स हंड्रेड के आगे एक जीरो बढ़ा देंगे बस, मतलब कि सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे ऐड करते हैं, देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, डबल जीरो है, डबल जीरो है, मतलब ट्वेंटी फाइव आएगा ऐड करने पर। यहाँ पे देखिए एक जीरो है और एक जीरो है, जीरो आएगा। यहाँ सिक्स है और जीरो है, सिक्स आएगा, और ये थर्टी सिक्स अब उतार देंगे, मीन्स ये हो गया आपका आंसर। तो हमने ये सारे क्वेश्चन कर लिए। यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए। Thank you so much for watching, bye.